हाय देयर, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आप TradingView में paper trading kaise kar सकते हो। तो बहुत सारे beginners हमसे ये पूछते रहते हैं कि अब वो कहाँ paper trading कर सकते हैं, और इसके लिए वन ऑफ द बेस्ट और फ्री platform है TradingView. तो इस वीडियो में हम एग्जैक्टली समझेंगे कि paper trading होता कैसे है और मैं आपको एक डेमो दिखाऊंगा कि आप TradingView में कैसे paper trading कर सकते हो। बट सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो, आप Trade Brains को पहली बार विजिट कर रहे हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम बहुत सारे ट्रेडिंग और investing के रिलेटेड वीडियोज लाते रहते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है फ्यूचर वीडियोस बनाने के लिए। तो अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो instead of directly getting into the market, directly अपना पैसा लगाने से अच्छा है आप paper trading कर लो। तो paper trading में बेसिकली ये होता है कि आपका रियल पैसा नहीं इन्वॉल्व होता है, आपको अपना असली पैसा नहीं लगाना है। यहाँ पे आपको एक platform मिल सकता है जो same real market scenario type का होता है, जैसे मार्केट मूव कर रहा है वैसे ही वहाँ पे भी प्राइसेस मूव करेंगे। आप बाई और सेल कर सकते हो but with virtual amount, virtual money से। तो बेस्ट फायदा यहाँ पे ये है कि आपको कभी लॉसेज नहीं होंगे। तो जो भी बिगनर होते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है अपने सेटअप को समझने में, कहाँ इंटर करना है, कहाँ एग्जिट करना है, या फिर अगर आप बहुत सारे इंडिकेटर्स को टेस्ट करना चाह रहे हो, R S I, moving averages, Bollinger bands, MACD, कुछ भी अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो आप paper trading में पहले दो तीन महीने ट्राई कर सकते हो, देख सकते हो कि आपका सेटअप काम कर रहा है कि नहीं, आपका इमोशंस काम कर रहा है कि नहीं, और अकॉर्डिंगली एक बार जब आप कॉन्फिडेंट हो जाओ, एक बार कंफर्टेबल हो जाओ, तब मे बी आप अपना कैपिटल इंड्यूस कर सकते हो और ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हो। तो चलिए हम देखते हैं कि TradingView में एग्जैक्टली paper trading हम कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको TradingView पे जाना है और सबसे पहले आपको क्या करना है कि साइन अप कर लेना है। आप गूगल अकाउंट या ईमेल अकाउंट से साइन अप कर सकते हो और ये टोटली फ्री है। तो आपको जस्ट गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है, गेट स्टार्टेड फॉर फ्री, और आप ईमेल साइन अप कर सकते हो। तो एक बार जब आपने अपना ट्रेडिंग सेटअप कर लिया तो आपको सर्च बार में जाके सर्च करना है जिसमें भी आपको ट्रेड करना है। आप स्टॉक्स में ट्रेड कर सकते हो, फ्यूचर्स में ट्रेड कर सकते हो, गोल्ड में ट्रेड कर सकते हो, बहुत सारे अल्टरनेटिव्स अवेलेबल हैं। सो लेट्स से सिंप्लिसिटी के लिए हम किसी स्टॉक में ट्रेड करेंगे। सो लेट्स से हम एशियन पेंट्स में ट्रेड करते हैं, तो आपको जस्ट इसमें एशियन पेंट सर्च कर लेना है और आपको एनएससी का चार्ट ओपन कर लेना है। तो यहाँ आप देख सकते हो कि मैंने एशियन पेंट्स का चार्ट ओपन कर लिया है। करंटली वन डे का चार्ट है, मैं इसे चेंज करके फाइव मिनट्स का कर दूंगा। इससे आप फाइव मिनट्स में बेसिकली इंट्राडे ट्रेडिंग अगर आप कर रहे हो तो आपको फाइव मिनट्स फिफ्टीन मिनट्स ये चार्ट देख सकते हो। सो, अब इसके बाद आपको जो करना है वो आप नीचे देख सकते हो, एक ऑप्शन रहेगा ट्रेडिंग पैनल, इस पर क्लिक करना है और आप paper trading देख सकते हो। तो यहाँ पे आपको paper trading कनेक्ट करना है, तो जस्ट कनेक्ट पे क्लिक कीजिए और आप कनेक्ट पे क्लिक कर सकते हो। तो एक बार जब आपने कनेक्ट पे क्लिक कर लिया तो आपको नीचे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे paper trading के, और यहाँ पे आप देख सकते हो positions, order, order history, account history, trading journal. तो हम अब समझेंगे कि एग्जैक्टली ये कैसे काम करता है। तो उसके लिए लेट्स से कि हम कुछ ट्रेड लेते हैं। अभी मार्केट यहाँ पे चल रहा है, अब एशियन पेंट्स का प्राइस थ्री वन एट एट पे चल रहा है और आप यहाँ पे लेट्स से कि आप बुलिश हो, आप चाहते हो यहाँ पे इसके कुछ शेयर्स खरीद लो। तो इसके लिए आपको जस्ट इस पर राइट क्लिक करना है और आपको क्लिक करना है ट्रेड, और या तो अगर आपको बाई करना है तो बाई करना होगा, आप शॉर्ट सेलिंग भी कर सकते हो। तो लेट्स से हम, हम बुलिश हैं इसलिए हम बाई पे क्लिक करेंगे और फिर आप यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेगा। अगर आप मार्केट पे खरीदना चाहते हो, लिमिट पे खरीदना चाहते हो, बहुत सारे डिफरेंट ऑप्शन हो जाएंगे। लेट्स से जो करंट प्राइस चल रहा है आप उस पर खरीदना चाहते हो इस स्टॉक को, और यहाँ पे आप क्वांटिटी डिफाइन कर सकते हो, आपको कितना क्वांटिटी खरीदना है, एक क्वांटिटी, सौ क्वांटिटी, हज़ार क्वांटिटी, वो भी आप डिफाइन कर सकते हो। अगर आपको कुछ टेक प्रॉफिट अगर डिफाइन करना है, टारगेट या स्टॉप लॉस, वो भी डिफाइन कर सकते हो। Beginners के लिए जस्ट हम सब सेलेक्ट करते हैं कि हम बस मार्केट प्राइस पे इसको अभी खरीदना चाहते हैं, तो हंड्रेड हमने डिफाइन किया और जो भी प्राइस चल रहा है इस पर हमें खरीदना है, तो जस्ट आपको बाई पे क्लिक करना है। तो एक बार जब आपने बाई कर दिया तो ऑर्डर सेंट हो जाएगा और ये फिर आपके पोजीशंस में आ जाएगा। तो आप पोजीशंस में देख सकते हो आपने लॉन्ग किया है हंड्रेड क्वांटिटीज़ और यहाँ पे आपको पीएनएल दिख जाएगा। एक थोड़ा डिमेरिट यहाँ पे है कि पीएनएल आपको यूएसडी में दिखेगा, तो आपको थोड़ा कैलकुलेशन करना होगा, बट एग्जैक्टली जैसे जैसे मार्केट मूव करेगा आपको यहाँ पीएनएल दिख जाएगा। तो फिर आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे ये दिखा रहा है कि आपने हंड्रेड क्वांटिटी इस पॉइंट पे एंटर किया है फॉर एशियन पेंट्स। तो अगर ये मार्केट स्टॉक प्राइस ऊपर जाता है तो आपको प्रॉफिट बन जाएगा, अगर ये प्राइस नीचे जाता है तो आपको लॉसेज हो सकते हैं। तो अभी देख सकते हो कि ये प्राइस नीचे जा रहा है तो आपका लॉसेज बढ़ते जा रहा है। अगर आपको ये पोजीशन क्लोज करना है, लेट्स से आपको अब एग्जिट करना है, आप नहीं चाहते हो यहाँ पे रखना, तो आपको जस्ट राइट क्लिक करना है, क्लोज पोजीशन, और आप टोटल क्लोज पे क्लिक कर सकते हो। अगर आप पार्शियल क्लोज करना चाहते हो तो पार्शियल भी अमाउंट डाल सकते हो। लेट्स से आपने सौ क्वांटिटी लिया और सौ नहीं अभी सेल करना चाहते हो, जस्ट ट्वेंटी थर्टी क्लोज करना चाहते हो, तो वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो बेसिकली जब भी आप एक यहाँ पे कर रहे हो तो आपको डिफाइन करना होगा कि आप कहाँ पे एंटर कर रहे हो। मे बी आप अपने लेवल्स डिफाइन कर सकते हो कि मेरा एंट्री लेवल यहाँ पे है, मे बी मैंने अपना स्टॉप लॉस यहाँ पे रखा इस स्विंग के नीचे, अगर इसके नीचे आता तो मैं एग्जिट कर लूँगा। और अपना टारगेट भी डिफाइन कर सकते हो कि मुझे यहाँ तक होल्ड करना है, और इससे आप अपना प्रैक्टिस कर सकते हो कि हाँ मैं ऐसे सेटअप करता हूँ, मुझे इतनी प्रॉफिट हो रही है, इतनी लॉस हो रही है। सो लेट्स से हम इस पोजीशन को क्लोज कर देते हैं। तो आपको इस पर क्लिक करना है, क्लोज पोजीशन। लेट्स से हम सारी क्वांटिटीज़ क्लोज कर रहे हैं और आप क्लोज पे क्लिक कर सकते हो। तो एक बार जब आपने क्लोज कर लिया तो आपके पोजीशंस में कुछ भी नहीं बचेगा। जब भी एक ऑनगोइंग पोजीशन है, ऑनगोइंग ट्रेड है, तब आपको वो पोजीशंस में दिखता है, नहीं तो एक बार जब एग्जीक्यूट हो जाता है तो वो आपको ऑर्डर बुक में दिख जाएगा। जब जैसे ऑर्डर में आप देख सकते हो कि अभी हमने एक बाई किया था और एक सेल किया था किस प्राइस पे, और अगर आप हिस्ट्री देखोगे तो आपको हिस्ट्री में भी दिख जाएगा आपका ओवरऑल अकाउंट सेटिंग्स। तो ओवरऑल आप ऐसे paper trading कर सकते हो TradingView में। तो ये तो बहुत ही सिंपल वीडियो था, इससे जस्ट मैं बताना चाहता था कि आप कैसे ट्रेड ले सकते हो जब भी आप स्टार्ट कर रहे हो। मे बी जितने भी स्टॉक्स में आप ट्रेड करना चाहते हो लाइव मार्केट सिनेरियो में कर सकते हो। अभी जैसे मार्केट ओपन है तो ऐसे सिनेरियो में आप ट्राई कर सकते हो, ट्राई कर सकते हो, और ओवरऑल दो तीन महीने प्रैक्टिस करके आप अपना सेटअप टेस्ट कर सकते हो। तो बेसिकली ये था सेटअप TradingView में कैसे आप paper trading करते हो।
I hope it this video was useful to you. अगर आपको paper trading के रिलेटेड कुछ भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हो। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो और आप जस्ट ट्रेडिंग स्टार्ट कर रहे हो और आपको सीखना है technical analysis, options trading, futures trading, तो आप हमारे platform पे भी जा सकते हो। हमारा platform है join FinGrad dot com. यहाँ पे हमने 65 से ज़्यादा कोर्सेज बनाया हुआ है ट्रेडिंग और investing में, और, और सारे कोर्सेज स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट्स ने बनाया है, मतलब ऐसे लोग जिन्हें स्टॉक मार्केट में 10 या 15 इयर्स का एक्सपीरियंस है। इवन मेरा भी यहाँ पे एक कोर्स अवेलेबल है, तो आप अगर ट्रेडिंग या investing करना चाहते हो तो आप यहाँ सब्सक्राइब कर सकते हो और कोर्सेज से लर्न कर सकते हो। So that will be all for the day. आज के लिए इतना ही। If you enjoyed the video please hit the like button and subscribe us for more interesting videos. This is Kritesh signing off. Thank you.